नमस्कार, सुस्वागतम, welcome. मैं Nidhi Shrimali आपके अपने इस सोशल मीडिया परिवार में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने 16 दिसंबर सोमवार से 22 दिसंबर रविवार तक का साप्ताहिक राशिफल लेकर उपस्थित हुई हूँ। और सबसे पहले आ जाते हैं इस सप्ताह के विशेष व्रत और त्योहारों पर। 16 दिसंबर से प्रारंभ हो रहा है पुरुषोत्तम मास, जिसे हम मल मास के नाम से जानते हैं। इस मास में कोई भी शुभ कर्म नहीं किए जाते। शादी, सगाई, मुंडन संस्कार, गृह प्रवेश जैसे कार्यों पर रोक लग जाती है। परंतु ये मास है भक्ति का, भगवान विष्णु की भक्ति का, भगवान शिव की भक्ति का, भगवान ब्रह्मा जी की भक्ति का। भगवान विष्णु ने इस मास को अपना नाम दिया है, इसलिए इस मास में अगर आप भगवान विष्णु की भक्ति करते हैं, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करते हैं, माँ तुलसी की पूजा आराधना करते हैं, तो उसका आपको विशेष लाभ प्राप्त होता है। अब आते हैं ग्रह गोचर की स्थिति पर। सबसे पहले बात करते हैं गुरु की, जो कि इस सप्ताह अपनी समराशि वृषभ में विराजमान रहेंगे। वहीं चंद्रमा चार राशियों मिथुन, कर्क, सिंह और कन्या में गोचर भ्रमण करेंगे, जहां पर कर्क राशि में वे मंगल चंद्र की युति रहने वाली है, लक्ष्मी नारायण योग बनेगा। परंतु यहाँ पर मंगल चूंकि नीच के हैं, इसीलिए इस योग का बहुत ज्यादा लाभ नहीं मिलेगा। वहीं चंद्र और केतु का ग्रहण योग हमें कन्या राशि में इस सप्ताह देखने को मिलेगा। बुध वृश्चिक राशि में गोचर भ्रमण करेंगे, वहीं सूर्य धनु राशि में गोचर भ्रमण करेंगे, शुक्र मकर राशि में गोचर भ्रमण करेंगे, शनि कुंभ राशि में गोचर भ्रमण करेंगे जो कि उनकी मूल त्रिकोण की राशि, और राहु मीन राशि में इस सप्ताह गोचर भ्रमण करेंगे। तो ये हुई इस सप्ताह के साप्ताहिक ग्रह गोचर की स्थिति का हाल। अब बढ़ते हैं आगे और आ जाते हैं इस सप्ताह के साप्ताहिक राशिफल पर। आपको मैं बताने वाली हूँ कि माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्ति के लिए आपको क्या उपाय इस सप्ताह करने चाहिए। तो आप इन उपायों को जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। और ये जो मैं वीडियो आपको देती हूँ ये चंद्र गणनाओं पर आधारित रहता है, आप इसे अपनी राशि और लग्न दोनों के हिसाब से देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक तीसरे, चौथे, पांचवें और छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए बहुत ही अच्छी रहने वाली है। इस समय आपको अपने छोटे भाई बहनों से बहुत अच्छा सपोर्ट मिलेगा, आपकी इच्छाएं पूरी होगी, आपकी महत्वाकांक्षाओं को पंख लगेंगे। इस समय कुछ बेटर अपॉर्चुनिटी वर्क प्लेस पर भी आपको देखने को मिलेगी। सप्ताह का मिड आपके लिए मिला जुला रहेगा। इस समय अपनी आर्थिक पक्ष को ध्यान में रखकर चलें। इस समय प्रॉपर्टी में कोई बड़ा नुकसान होने की संभावना बनी हुई है, इसलिए प्रॉपर्टी से संबंधित कार्यों को थोड़ा सा टाल दे तो आपके लिए बेहतर रहेगा। माँ के साथ वाद विवाद की स्थितियां बन सकती है, इसीलिए घर में कलह का वातावरण नहीं हो, इसके लिए मौन रहना आपके लिए ज़्यादा उचित रहेगा। छात्र छात्राओं के लिए ये समय अच्छा और मेहनत का प्रतिफल प्राप्त करने का है। इस समय संतान से संबंधित शुभ समाचार आपको प्राप्त होंगे। सप्ताह का एंड यानी वीकेंड आपके लिए घर में रहकर अपने पारिवारिक सदस्यों के साथ टाइम एक्सपेंड करने का है। स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं के प्रति थोड़ा सा सावधान रहें और इस समय लंबी दूरी की यात्रा को आप अगर हो सके तो अवॉइड करें। मेष राशि के जातकों को रात्रि में थोड़ा सा घिसा हुआ लाल चंदन और एक केसरी रंग का वस्त्र अपनी तिजोरी या दुकान के गले में बिछा देना चाहिए। इसके अलावा स्फटिक और कमल गट्टे की माला से ओम एम क्लीम सोम मंत्र का जाप करने से माँ लक्ष्मी की खूब कृपा हमें प्राप्त होती है। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा 6 और शुभ दिशा रहेगी दक्षिण दिशा। अब आते हैं वृषभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक दूसरे, तीसरे, चौथे और पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए बहुत ही अच्छी रहेगी। कुटुंब में मान सम्मान बढ़ेगा। आपको अपने परिवार में कुछ मांगलिक कार्यक्रमों में शामिल होने का मौका मिलेगा और इस समय घर में भी मांगलिक कार्यक्रमों की रूपरेखा बनती हुई दिखाई देगी। वर्क प्लेस पर रोजमर्रा के लाभ में वृद्धि होगी। बॉस के द्वारा अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगी। टीम वर्क की तरह काम कर आप अपनी सक्सेस को दुगना करेंगे। सप्ताह का मिड आपके लिए मिला जुला रहेगा। इस समय प्रॉपर्टी से संबंधित मामलों में, पैतृक संपत्ति संबंधी मामलों में, पैतृक घर के संबंधी मामलों में बहुत ज़्यादा सजग रहें। आपके खिलाफ फैसला जा सकता है। आपके भाई बहनों के साथ में आपकी ट्यूनिंग में थोड़ा सा खलल बनता हुआ दिखाई देगा। छोटे भाई बहनों के साथ झगड़े हो सकते हैं, मतभेद हो सकते हैं। बहुत ज़्यादा शांत रहें और ऐसे मामलों को थोड़ा सा अवॉइड करके चलें। इस समय फाइनेंशियली भी आपको केयरफुल रहना होगा, बजट बनाकर चलें, वरना आपको फाइनेंशियल समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। इस समय आपको किसी से उधार लेकर अपने काम नहीं करना है और नहीं किसी को उधार देना है, वरना आपके पैसे फंसने की संभावना बढ़ जाएगी। सप्ताह का एंड यानी वीकेंड आपके लिए बहुत अच्छा नहीं रहेगा। इस समय आपको अपने बच्चों को गाइड करना होगा क्योंकि वे मार्ग से भटकते हुए दिखाई देंगे। इस समय आप अपने बच्चों को क्वालिटी टाइम दें और उन्हें समझाएं, उन्हें सही गाइडेंस दें ताकि वो सही रास्ते पर आ सके। इस समय कलाकारों को कुछ नेगेटिव कंट्रोवर्सी का भी सामना करना पड़ सकता है, थोड़ा सा संभल कर रहे हैं। वृषभ राशि के जातकों को लक्ष्मी जी का पूजन करने के साथ उनको प्रिय कमल के पुष्प की भी पूजा करनी चाहिए। फिर पूजा के बाद इस पुष्प को लाल रंग के वस्त्र में लपेटकर अपनी तिजोरी में रख दें। आपका शुभ रंग रहेगा लाल, शुभ अंक रहेगा 1 और शुभ दिशा रहेगी पश्चिम दिशा। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक आपकी खुद की राशि दूसरे, तीसरे और चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए इतनी अच्छी नहीं है, थोड़ा सा सेल्फ कॉन्फिडेंस डाउन दिखाई देगा। इस समय आपको सोच समझकर डिसीजन लेने चाहिए। कोई भी कार्य जल्दबाजी में करने से आपको बचना होगा। सप्ताह का मिड आपके लिए मिला जुला रहेगा। इस समय आपके जीवन में आ रही समस्याएं आपको परेशान नहीं करेगी। इस समय जो भी कार्य आप अपने हाथ में लेंगे उसमें आपको अच्छी सफलता मिलेगी, छोटे भाई बहनों का सपोर्ट मिलेगा। वहीं इस समय वर्क प्लेस पर कोई बड़ी अपॉर्चुनिटी आपको मिलती हुई दिखाई देगी। घर में मांगलिक कार्यक्रम हो सकते हैं, परंतु घर की महिलाओं के साथ बिल्कुल भी ईगो क्लैश न करें, वरना आपको कई समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। सप्ताह का एंड आपके लिए अच्छा नहीं है, फाइनेंशियली दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। माँ के स्वास्थ्य को लेकर चिंता हो सकती है, उनका विशेष रूप से ध्यान रखें। मिथुन राशि के लोगों को व्यापार और नौकरी में धन प्राप्ति के लिए माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश की पूजा करने के बाद दक्षिणावर्ती शंख की पूजा करनी चाहिए। फिर इस शंख को अपनी तिजोरी में रख दें। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा 7 और शुभ दिशा रहेगी उत्तर पूर्व दिशा। अब आते हैं कर्क राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक 12वें, आपकी खुद की राशि दूसरे और तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए खर्चों से भरी रह सकती है। अनर्गल खर्च से आपको बचना होगा। आपको अपनी फैमिली में कुछ भी मांगलिक कार्यक्रम हो रहे हैं उसमें आपको शामिल होने के लिए आपको कुछ मशक्कत करनी पड़ सकती है। इस समय विदेशों से आपको नुकसान की स्थितियां देखने को मिल सकती है। वर्क प्लेस पर भी किसी भी कंट्रोवर्सी में आपको नहीं फंसना है, आप पर झूठे आरोप भी लग सकते हैं, थोड़ा सा सावधान रहें। सप्ताह का मिड आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। आध्यात्मिक कार्यों में आपका मन अधिक लगेगा। ईगो की प्रॉब्लम थोड़ी सी कम होगी। अपने कजन्स के साथ में आपकी ट्यूनिंग बैठ जाएगी। जो मतभेद अब तक चल रहे थे वो समाप्त हो जाएंगे। वहीं वर्क प्लेस पर कुछ अपॉर्चुनिटीज आपको मिलती हुई दिखाई देगी। अचानक धन लाभ की परिस्थितियां व्यापारिक वर्ग को अपने व्यापार में देखने को मिलेगी। इस समय आप घर की महिलाओं को प्रसन्नचित करते हुए दिखाई देंगे। गिफ्ट की खरीदारी इस समय हो सकती है। सप्ताह का एंड यानी वीकेंड आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। इस समय आपके खिलाफ जो भी कंट्रोवर्सी हो रही है वो खत्म हो जाएगी। क्लीन चिट आपको मिलती हुई दिखाई देगी। आपके शत्रु समाप्त हो जाएंगे और इस समय आपको आर्थिक लाभ भी प्राप्त होगा। इस राशि के व्यक्तियों को एक त्रिकोण आकृति की ध्वजा भगवान विष्णु के मंदिर में गुंबद पर लगानी चाहिए। इससे पैसों की तंगी दूर होने के साथ साथ रुका हुआ धन लौटने की भी संभावना बढ़ जाएगी। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा 9 और शुभ दिशा रहेगी पूर्व दिशा। अब आते हैं सिंह राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक 11वें 12वें आपकी खुद की राशि और दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके आकस्मिक धन लाभ की परिस्थितियों को बढ़ाएगी। इस समय आपकी इच्छाएं पूरी होगी। इस समय आप दूसरों की अपेक्षाओं पर खरा उतरते हुए भी दिखाई देंगे। इस समय आप जो भी कार्य अपने हाथ में लेंगे उसमें निश्चित तौर पर आप सफलता प्राप्त करेंगे। आप जो भी कार्य करने जा रहे हैं उसमें आपको एक स्ट्रैटेजी बनाकर चलनी चाहिए। सप्ताह का मिड आपके लिए मिला जुला रहेगा। इस समय खर्चे अधिक हो सकते हैं, परंतु कर्ज की स्थितियों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। इस समय आपको अपने परिवार का सपोर्ट मिलेगा। अगर आप किसी मुसीबत में हैं तो इस समय आप अपने घर के बड़ों की सलाह ले सकते हैं, वे आपको सही मार्गदर्शन प्रदान करेंगे। सप्ताह का एंड यानी वीकेंड आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। इस समय कुटुंब में मान सम्मान बढ़ेगा, परंतु किसी रिश्तेदार के साथ मतभेद हो सकते हैं, थोड़ा सा सावधान रहें और इस समय अपनी वाणी पर संयम और क्रोध पर नियंत्रण रखें। सिंह राशि वाले जातकों को रोज सुबह भगवान सूर्य नारायण के दर्शन करने चाहिए। साथ ही लाल रंग का गुलाब संकट मोचक हनुमान जी के चरणों में स्पर्श कराकर अपने पर्स में जरूर रखें। आपका शुभ रंग रहेगा सिल्वर, शुभ अंक रहेगा 4 और शुभ दिशा रहेगी दक्षिण पूर्व दिशा। अब आते हैं कन्या राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक 10वें, 11वें, 12वें और आपकी खुद की राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए बहुत ही अच्छी रहेगी। इस समय आपको अपने पिता से सही गाइडेंस मिलेगी, जिससे आप अपनी बड़ी समस्या को सॉल्व कर लेंगे। इस समय सरकारी कार्यों में आ रही बाधाएं दूर होगी। सरकारी नौकरी में जो लोग हैं उनको कुछ बड़ी अपॉर्चुनिटी इस समय प्राप्त हो सकती है। सप्ताह का मेड आपके लिए मिला जुला रहेगा। आकस्मिक धन लाभ तो होगा, परंतु इस समय खर्चों की स्थितियां बढ़ सकती है। मैन्युफैक्चरर्स को कोई भी बड़ा ऑर्डर लेने से पहले उस ऑर्डर के बारे में पूरी जांच पड़ताल कर लेनी चाहिए। इस समय आपको कुछ भी काम उधारी में नहीं करना चाहिए। इस समय आपको अपने बॉस का सपोर्ट मिलेगा, उनकी आज्ञा का पालन करें और ईमानदारी के रास्ते पर चलें। सप्ताह का एंड यानी वीकेंड आपके लिए इतना अच्छा नहीं रहेगा। इस समय स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं बढ़ सकती है। अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें और कोई भी बड़ी रिस्क काम में न लें। कन्या राशि के जातकों को प्रतिदिन कौओं को मीठे चावल खिलाने चाहिए, इससे धन संबंधी समस्याओं का निवारण हो जाएगा। आपका शुभ रंग रहेगा पीच, शुभ अंक रहेगा 3 और शुभ दिशा रहेगी उत्तर पूर्व दिशा। अब आते हैं तुला राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक नवम, दशम, एकादश और द्वादश भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए बहुत ही अच्छी रहेगी। इस समय आध्यात्मिक कार्यों में आपका मन अधिक लगेगा। आप जन कल्याण जैसे कार्यों से भी जुड़ेंगे, जिससे मानसिक शांति आपकी बढ़ेगी। इस समय आपको अपने काम के सिलसिले में यात्रा करनी पड़ सकती है। सप्ताह का मेड आपके लिए मिला जुला रहेगा। इस समय आपको कोई भी बड़ी रिस्क लेने से बचना चाहिए। अगर आप टेक्निकल फील्ड से जुड़े हुए हैं तो थोड़ा सा संभल कर अपने कार्यों को करें। नए वाहन की खरीदारी से आपको इस समय बचना होगा। अधिकारियों का आपको पूरा सपोर्ट मिलेगा। अचानक धन लाभ के योग मिलेंगे। रिस्की कामों में किया गया इन्वेस्टमेंट आपके लिए सार्थक साबित होगा। आपका लेवल और सर्कल दोनों ही बढ़ते हुए दिखाई देंगे। व्यापारिक वर्ग व्यापार के काम को बढ़ाने के लिए कुछ नई योजनाओं का क्रियान्वयन करेंगे। सप्ताह का एंड यानी वीकेंड आपके लिए खर्चों से भरा रह सकता है। इस समय अनर्गल खर्चे आपको परेशान कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा बजट और जाकर आप कोई भी खर्चा न करें। व्यवसाय में मुनाफे के लिए तुला राशि वाले जातकों को बढ़ के एक पत्ते को लेकर उसमें लाल सिंदूर और घी को मिक्स करके आपको ओम श्रीम श्रीये नमः मंत्र लिखकर बहते हुए जल में प्रवाहित कर देना है। इससे आपको व्यापार में मुनाफा होगा। आपका शुभ रंग रहेगा स्काई ब्लू, शुभ अंक रहेगा 8 और शुभ दिशा रहेगी उत्तर पश्चिम दिशा। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक अष्टम, नवम, दशम और एकादश भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए बहुत ही अच्छी रहने वाली है। इस समय आपके काम फटाफट से होंगे। यात्राएं करते समय आपको थोड़ी सी सावधानी जरूर रखनी होगी। आप इस समय जो भी कार्य अपने हाथ में लेंगे उसमें सफलता जरूर आपको मिलेगी। इस समय अचानक धन लाभ के भी योग बनेंगे। सप्ताह का मिड आपके लिए मिला जुला रहेगा। भाग्य आपका साथ नहीं देगा। इन्वेस्टमेंट करते समय थोड़ी सी सावधानी रखें और नए कार्य की शुरुआत से बचें। इस समय जो पुराने पेंडिंग काम है उन्हीं को पूरा करने का प्रयास करें। विद्यार्थी वर्ग के लिए ये समय बहुत ही अनुकूल रहने वाला है। आपका रिजल्ट पॉजिटिव रहेगा, जिससे आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ता हुआ दिखाई देगा। इस समय आपको मित्रों का भी पूरा साथ और सहयोग मिलेगा। सप्ताह का एंड यानी वीकेंड आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। इस समय शत्रु समाप्त हो जाएंगे। अचानक लाभ की स्थितियां आपको अपने जीवन में देखने को मिलेगी। आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस अप होता हुआ दिखाई देगा। फाइनेंशियली आप अपने आप को स्ट्रांग महसूस करेंगे। वृश्चिक राशि वाले जातकों को यदि पैसे में कमी महसूस हो रही है तो आपको मंदिर में जाकर जहां भगवान विष्णु की प्रतिमा हो वहां पर तुलसी का पौधा लगाने से लाभ प्राप्त होगा। साथ ही किसी काम के लिए बाहर जाने से पहले राम स्तुति का पाठ जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा 9 और शुभ दिशा रहेगी उत्तर दिशा। अब आते हैं धनु राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक सप्तम, अष्टम, नवम और दशम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए बहुत ही अच्छी रहेगी। इस समय आपको अपने कार्यों को बहुत सावधानी के साथ पूरा करना चाहिए। इस समय आपकी इच्छाएं पूरी होगी। लाइफ पार्टनर का पूरा सहयोग मिलेगा। व्यापार में आप नई ऊंचाइयों पर पहुंचते हुए दिखाई देंगे। कुछ प्लानिंग और स्ट्रैटेजी आप बनाते हुए सप्ताह के प्रारंभ में दिखाई देंगे। सप्ताह का मिड आपके लिए मिला जुला रहेगा। इस समय यात्राएं करते समय सावधानी रखें। लंबी दूरी की यात्रा को अवॉइड करें। वाहन चलाते समय सावधानी रखें, वरना एक्सीडेंट हो सकता है। इस समय कोई भी बड़ी रिस्क अपने काम में न लें। भाग्य आपका साथ देगा। अचानक धन लाभ के योग बनेंगे। बहुत लंबे टाइम से जो इन्वेस्टमेंट कर रखा है उसका रिवॉर्ड आपको इस समय मिलता हुआ दिखाई देगा। जो युवक युवतियां नौकरी की तलाश कर रहे हैं उनकी तलाश इस समय समाप्त हो जाएगी। नया स्टार्टअप शुरू करना चाहते हैं तो उसके कई अच्छे मौके आपको मिलते हुए दिखाई देंगे। सप्ताह का एंड यानी वीकेंड आपके लिए इतना अच्छा नहीं है। पिता के स्वास्थ्य को लेकर चिंता हो सकती है। वीकेंड पर आपको विशेष रूप से उनके स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा। इस राशि के लोगों को धन प्राप्ति हेतु रोजाना हनुमान जी के दर्शन करने और केसर का तिलक लगाने से फायदा होगा। आपका शुभ रंग रहेगा मजंटा, शुभ अंक रहेगा 5 और शुभ दिशा रहेगी पूर्व दिशा। अब आते हैं मकर राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक छठे, सातवें, आठवें और नौवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए थोड़ी सी टफ रहने वाली है। इस समय आपको थोड़ा सा लेजीनेस महसूस होगी, थोड़ा सा आप एनर्जी फील नहीं करेंगे। इस समय थोड़ा सा स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं भी हो सकती है। सबसे पहले अपनी हेल्थ का ध्यान रखें, उसके बाद अन्य कार्यों को पूरा करें, रेस्ट करें, प्रॉपर अपने खान पान का ध्यान रखें। आपको अपने परिवार वालों का पूरा सपोर्ट मिलेगा। इस समय गलत मित्रों के बहकावे में बिल्कुल भी ना आए, वरना वो आपको पथ भ्रष्ट कर सकते हैं। सप्ताह का मिड आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। इस समय आपको अपने लाइफ पार्टनर का पूरा सपोर्ट मिलेगा। वहीं इस समय आप दोनों के बीच में चल रहे मतभेद और दूरियां समाप्त हो जाएगी। यात्राएं आपके लिए उद्देश्यपूर्ण और सुखद और मंगलमय रहेगी। अचानक धन लाभ के योग बनेंगे। व्यापारिक वर्ग को कोई खराब मशीनरी का सामना करना पड़ सकता है। इस समय कोई भी बड़ा ऑर्डर लेने से पहले अपनी मशीनरी की देखभाल और उनकी मेंटेनेंस जरूर करवा लें। सप्ताह का एंड यानी वीकेंड आपके लिए बहुत अच्छा नहीं रहेगा। इस समय आपको अपने कार्यों में दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। विद्यार्थी वर्ग का रिजल्ट नेगेटिव आ सकता है। थोड़ा सा अपने आप को पॉजिटिव रखें और पुनः प्रयास करते चले जाएं। मकर राशि के जातकों को अटके हुए धन को वापस पाने के लिए आग की रुई का दीपक जलाकर उसे अपने घर के ईशान कोण में रखना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा बादामी, शुभ अंक रहेगा 2 और शुभ दिशा रहेगी दक्षिण पश्चिम दिशा। अब आते हैं कुंभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक 5वें, 6ठे, 7वें और 8वें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए बहुत ही अच्छी रहेगी। करियर को लेकर शुभ समाचार मिलेंगे। संतान की तरफ से भी आप प्राउड फील करते हुए दिखाई देंगे। इस समय योजनाबद्ध तरीके से किए गए कार्यों का भी विशेष लाभ आपको प्राप्त होगा। इस समय स्ट्रैटेजी बनाकर चलें तो आप डेफिनेटली अपने लक्ष्य को प्राप्त करते हुए दिखाई देंगे। सप्ताह का मिड आपके लिए थोड़ा सा मिला जुला रहेगा। इस समय स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं बढ़ सकती है। यात्रा करते समय सावधानी रखें। लंबी दूरी की यात्रा बिल्कुल भी ना करें। एक्सीडेंट होने के योग बन रहे हैं। इस समय किसी से भी लोन आपको लेने की आवश्यकता नहीं है। उधारी में कोई भी कार्य न करें। इस समय जो भी कार्य कर रहे हैं उसमें रिस्क बिल्कुल भी ना रहे। आपको अपने लाइफ पार्टनर का सपोर्ट मिलेगा। विवाह में आ रही दिक्कतें और परेशानियां सप्ताह के मिड में समाप्त हो जाएगी और आपको अपना परफेक्ट लाइफ पार्टनर मिल ही जाएगा। सप्ताह का एंड यानी वीकेंड आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है। ससुराल वालों से किसी बात को लेकर मतभेद हो सकते हैं। थोड़ा सा शांत रहने का प्रयास करें। माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए कुंभ राशि के जातकों को नारियल के कठोर आवरण में घी डालकर उसका दीपक माँ लक्ष्मी के सामने जलाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा पीच, शुभ अंक रहेगा 3 और शुभ दिशा रहेगी उत्तर पूर्व दिशा। अब आते हैं मीन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक चौथे, पांचवें, छठे और सातवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए आर्थिक समस्याओं को बढ़ा सकती है। बजट देखकर चलें और बजट जाकर कुछ भी ना करें। निवेश करते समय थोड़ी सी सावधानी रखें। प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ में बैलेंस बनाकर रखें। पर्सनल लाइफ में माँ के साथ वाद विवाद बिल्कुल भी ना करें। सप्ताह का मिड आपके लिए मिला जुला रहेगा। विद्यार्थी वर्ग जो कि साइंस के स्टूडेंट है उनके लिए थोड़ा सा दिक्कतों का समय ये रह सकता है। इस समय आप बहुत ज़्यादा मेहनत करेंगे पर मेहनत के अनुरूप आपको प्रतिफल नहीं मिलेगा। जो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स हैं, तकनीकी शिक्षा से जुड़े हुए हैं, उनको विशेष रूप से ध्यान रखने की आवश्यकता है। खिलाड़ियों के लिए ये समय थोड़ा सा स्ट्रगलिंग रहने वाला है। आप थोड़ा सा अंतर्द्वंद के समय से गुजरेंगे, इसलिए इस समय आपका खेल प्रभावित होता हुआ दिखाई देगा। मेडिटेशन करें तो आपको बहुत अच्छी रिकवरी महसूस होगी। इस समय गलत मित्रों की संगति से भी आपको बचना होगा, अल्कोहल से दूर रहना होगा, रुपए पैसों से संबंधित मामलों में भी थोड़ा सा केयरफुल रहें। सप्ताह का एंड यानी वीकेंड आपके लिए इतना अच्छा नहीं है। जीवन साथी के साथ मतभेद हो सकता है, आपको घर छोड़ना पड़ सकता है। इस समय आपको कोई भी कार्य करने में कठिनाई का सामना करना पड़ेगा, इसीलिए अपने कार्यों में लापरवाही बिल्कुल भी ना करें। मीन राशि के लोगों को भगवान विष्णु को केसर का तिलक लगाना चाहिए और मां लक्ष्मी को पेटे का भोग लगाने से धन लाभ होगा। आपका शुभ रंग रहेगा जामुनी, शुभ अंक रहेगा 2 और शुभ दिशा रहेगी दक्षिण दिशा। तो ये है 16 दिसंबर सोमवार से 22 दिसंबर रविवार तक का साप्ताहिक राशिफल। अब यदि आप अपनी पर्सनल जन्म पत्रिका के माध्यम से अपने भविष्य से जुड़े हुए प्रश्नों के उत्तर प्राप्त कर अपने भविष्य को संवारना चाहते हैं तो आप हमारे संस्थान में संपर्क कर सकते हैं। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें 8955658362।